बिहार में लगातार सिक्षकों का हंगामा प्रदर्सन जारी है इसी बीच आज T.E.T.S.T.E.T. उतिर्ण नियोजे सिक्षक संग गोब गूट के बैनर तले सुबे के 12 जिलों से आये सैकडोश्टकों ने बिहार सिक्षा प्रियूजना परिशद कारियाले के समख्ष धरणा प्रदर्सन किया गरतलब है कि शुबे के सभी जिलों में अस्थान्य निकायों में प्रतिन्युक्त सिक्षकों को शर्षमय वेतन दुक्तान का अभाव तथा एरियल भुक्तान में वर्सों से बिलंब शहित अन्य शमश्याओं का सामना करना पड़ लहा है नियमित वेतन भुक्तान को लेकर बिहार सिक्षा परियोजना और सिक्षा विवाक के आलाधिकारियों करवया शडव उपेक्षा पुन रहा है सिक्षकों को रोज मर्रे के जीवन में भारी कठनाईयों का सामना करना पर लहा है लिहाजा सिक्षकों में भारी आक्रोश व्यापत है बिहार सिक्षा परियोजना परिशत कारियाले के समक्ष प्रदर्शन को संबोधित करते हुए श्रंगठन के प्रदेश अध्यक्ष मारकेंडई पाठक ने कहा कि सिक्षकों को वर्षों से लंबित एरियर हुकतान नहीं किया गया है ऐसे में वो लोग सरकार से खपा हैं सरकार रोज नए सीगूफे छोड़ने में जुटी हुई है दो यहीं साल पहले विहार के सरकार के निर्देश पर लगभग 15000 के लेकर के लाख रुपया तक है और इन तीन साल के ओधी तब लगतार जीला से लेकर के और सचिवालाय तक हम लोग गुहार लगा रहे हैं लेकिन हमारा अंतर बेतन का भुगतान नहीं हो रहा है जिसके खिलाप में और साथ ही साथ जो समय बेतन भुगतान होना चाहिए बांका सहित कई जीले का नौंबर महि इसे बेतन बगाया है और सारे जीलों में ही दिसंबर से नहीं मिला है तो इस बेतन से समय हो एक साथ एक मुष्ट हम लोग आरे बेतन का लॉट्मेंट हो हमारे पंदन्यति की विवस्ता हो पुर्ष चकों के भी आस्थानांतन की विवस्ता हो 15 पर तीसर प्रिक्सेशन का स् पेतन चाली हो इन मुख सवालों को लेकर के आज टी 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 उतिन लियोजी सिच्चक संचे जिरे हुए सिच्चक यहां अजसन पर बैठे हुए हैं और हम सरकार तक अपना संदेश देना चाहते हैं कि आप हमारी धैज की सीमा को मत मापिये हमारा धैज अगर तूट जाती है इससे हम वलिवाती जानते हैं इसलिए हमारी मांगों को अभिलंब पूरा करिए अंतर वेतन और ससमय वेतन को चालू करिए मारकंडे पाठाग परदेश अध्याग स्टेट स्टेट उटिंडियोजी सिच्चक संग्याद सिच्चा विभाग पौदवन्नती और पौदवन्नती के मामले में विभाग ये नियामवली को तोड मलो रही हैं पंदर फीजदी बढ़ोत्री मसले पर फिक्सेशन कारी धीमी गती से चल रहा है अब सिच्चक चुप नहीं बैठने वाले हैं अविलंब अलोट्मेंट नह को लेकर प्रात्मिक सिक्षा निर्दे साले को पत्र लिखा गया है फिर से इस मसले पर बिहार शिक्षा परियोजना प्रात्मिक सिक्षा को रिमाइंडर कराया जाएगा शिक्षकों का कहना है कि वोवताधिकारियों के टालमटोल के रवाई ये अब नहीं सहन होने वाले है अलर्टमेंट नहीं होने के स्थिति में सिक्षक राजव्यापी आंदोलन करने को मजबूर होंगे